नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Deepak Tripathi और आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel hm_coaching_classes में। दोस्तों, यूपीएसआई एग्जाम answer key आ चुकी है, ऑफिशियल answer key आ चुकी है। आप सभी ने अपना स्कोर चेक कर लिया होगा, आप सभी ने देख लिया होगा कि आपका स्कोर कितना बन रहा है। और आज इसी की बात करेंगे कि अगर आपका स्कोर कितना बन रहा है तो आप पीईटी के लिए बुलाए जाएंगे, आपका फाइनल सिलेक्शन कितने स्कोर पर होगा। यहां पर मैंने कुछ सब्जेक्ट लिखे, इन पर पूरी चर्चा करेंगे कि कैसे क्या होने वाला है। देखिए, सभी विषय में 25 प्लस, क्योंकि मेरे पास बहुत सारे ऐसे क्वेश्चन आ रहे हैं जिनका मैं रिप्लाई नहीं कर पा रहा हूं कमेंट बॉक्स में कि सर मेरे सभी विषय में 25 प्लस हैं या 30 प्लस हैं, लेकिन जीएस में, किसी के मैथ में जीएस में 13 नंबर आ रहे हैं, क्या होगा, पास होंगे या फिर फेल होंगे? क्योंकि मिनिमम जो क्वालिफाइंग क्वालिफाइंग मार्क थे वो था 14 नंबर पर सेक्शन में। हर विषय में आपको 14 नंबर लाने जरूरी थे, लेकिन क्या हो रहा है कि तीन सेक्शन में तो आपके ज्यादा ज्यादा नंबर है, किसी एक सेक्शन में, किसी का मैथ में 13 नंबर है या 12 नंबर है, किसी का जीएस में 13 नंबर या 12 नंबर है। काफी ऐसी समस्या देखने को मिल रही है कि जीएस में काफी कम कम नंबर आ रहे हैं, 13-13 नंबर काफी ज्यादा लोगों के देखने को मिल रहे हैं। तो वहां पर वो पास होंगे या फेल होंगे? क्या नॉर्मलाइजेशन में किसी एक विषय में नंबर 14 से 13 हो सकते हैं? एक दो प्रश्न इस तरह के भी देखने को मिले कि बच्चे पूछ रहे हैं कि सर अगर मेरे 14 नंबर हैं किसी सेक्शन में और वो सेक्शन सरल हो जाता है उस कैटेगरी में, या फिर उस जो फेज है उसमें वो सेक्शन सरल हो जाता है, तो क्या उसमें नॉर्मलाइजेशन में नंबर कम हो जाएंगे और 14 से 13 हो जाएंगे, फिर हम फेल हो जाएंगे? ऐसा क्या हो सकता है? आगे यहाँ पर जो बड़े-बड़े चैनल है और वो काफी ज्यादा कट ऑफ बता रहे हैं, उसके पीछे की क्या सच्चाई है, हकीकत क्या है कि इतनी ज्यादा कट ऑफ बताने का क्या रीजन है? क्या वाकई में कट ऑफ ज्यादा जाएगी या फिर इसके पीछे कुछ सच्चाई छिपी हुई है जो आपको पता नहीं है या फिर आपको बताई नहीं जा रही है? आगे पीईटी के लिए क्या रह सकती है कट ऑफ, ये भी यहाँ पर डिस्कस करेंगे। फाइनल कट ऑफ क्या रह सकती है ये भी यहाँ पर देखेंगे। मैंने अपने यूट्यूब चैनल पर एक पोल कराया है, उसमें क्योंकि मेरा चैनल अभी बहुत बड़ा नहीं है और यहाँ पर 4000 वोट वोट, वोट टोटल पड़े हैं और इनके आधार पर जो यहाँ पर वोट पड़े हैं वो मैं यहाँ पर एनालिसिस करूंगा और बताऊंगा डिटेल्स में कि इसका क्या मायने है, इसका क्या मतलब है। और जिस तरह से मैं यहाँ पर देख रहा हूं, अगर आप भी देखेंगे तो आपको पता चल जाएगा कि कट ऑफ क्या जाने वाली है और आपको क्या बताया जा रहा है। चलिए सबसे पहले बात करते हैं कि सभी विषय में अगर 50 प्लस है तो जीएस में क्या 13 से नंबर बढ़ के आप पास किए जाएंगे या फिर आप फेल होंगे। तो पहली बात यहां पर देखिए, साफ-साफ जो इसका नोटिफिकेशन था उसमें ये मेंशन था कि जो सेक्शनल नॉर्मलाइजेशन भी होगा और ओवरऑल नॉर्मलाइजेशन भी होगा, ठीक है। तो नॉर्मलाइजेशन अगर सेक्शनल होना है, इसका मतलब क्या है कि अगर कोई सेक्शन बहुत ज्यादा टफ होता है तो वहां पर नॉर्मलाइजेशन होगा और अगर नंबर कम है, हो सकता है कि 12 से बढ़कर के 15 नंबर हो जाए, ठीक है। तो यहाँ पर नंबर बढ़ने के चांसेस पूरे पूरे हैं, पूरा ऐसा है। लेकिन मुझे ऐसा नहीं लगता है कि नंबर यहाँ पर कम होंगे। जैसे यहाँ पर ये क्वेश्चन भी आ रहा है कि 14 से 13 नंबर हो सकते हैं, तो नहीं भाई, ऐसा मुश्किल ही है, लेकिन कुछ कहा भी नहीं जा सकता है। हो सकता है कि ऐसा हो भी जाए, लेकिन मेरे हिसाब से ऐसा मुश्किल है। केवल और केवल नॉर्मलाइजेशन में नंबर बढ़ सकते हैं, यानी जो सरल स्तर होगा, पेपर का जो सरल स्तर होगा उसे बेस माना जाएगा, उससे जो कठिन स्तर वाले पेपर होंगे उनमें केवल और केवल नंबर बढ़ाए जाएंगे। ऐसा हो सकता है। जो सेक्शनल नॉर्मलाइजेशन होगा उसमें ओवरऑल में नंबर कम भी हो सकते हैं, ज्यादा भी हो सकते हैं। उसमें हो सकता है कि जो मीडियम स्तर रहेगा उसे बेस बनाया जाए, लेकिन यहां पर जो सेक्शनल कट ऑफ जाएगी, यानी सेक्शनल आपकी पास मार्किंग कितनी है, चौदह नंबर है, तो चौदह से तेरह बहुत मुश्किल है कि हो जाए, लेकिन कुछ कहा भी नहीं जा सकता है। आयोग क्या करता है, कैसे नॉर्मलाइजेशन करता है, जो सेक्शनल नॉर्मलाइजेशन है वो कैसे करेगा, इस पर बेस्ड होगा। तो चौदह से तेरह होंगे या नहीं होंगे ये कब पता चलेगा, जब रिजल्ट आएगा और उसका नॉर्मलाइजेशन प्रोसेस क्या रहता है तब पता चलेगा। लेकिन यहां पर पास होने की पूरी संभावना हो जाएगी। अगर आपका जीएस का सेक्शन टफ होता है तो नॉर्मलाइजेशन में नंबर बढ़ेंगे, और मैं ये कह रहा हूं, आप इसका यकीन करिए, नंबर बढ़ेंगे। अभी रिजल्ट आएगा, बहुत जल्दी रिजल्ट आएगा, आपको पता चल जाएगा। अगर आप तैयारी नहीं कर रहे हैं तो भाई रेस की तैयारी शुरू कर दीजिए, ठीक है। अगर नहीं करेंगे तो आपको बाद में पछताना पड़ सकता है। आगे यहाँ पर बात करेंगे कि बड़े-बड़े जो चैनल हैं, काफी सारे बड़े-बड़े चैनल हैं जो बता रहे हैं कि कट ऑफ 120 प्लस जाएगी, कोई कह रहा है 130 प्लस जाएगी, कोई इतनी ज्यादा हाई बता रहे हैं। मतलब आप सीधे सीधे यही कह दीजिए 100% कट ऑफ जाएगी, 150 प्लस 160 नंबर, जिसके 160 प्रश्न सही होंगे केवल उन्हीं का सिलेक्शन होगा। तो इस तरह से काम नहीं चलेगा। लेकिन ये चैनल क्यों ऐसा बता रहे हैं, सच्चाई आखिर इसकी क्या है? देखिए, यूपी लेखपाल जो है, यूपी ट्रिपल एस सी के तहत यूपी लेखपाल जो भी यूपी पीईटी एग्जाम हुआ था उसके तहत उसका भी नोटिफिकेशन आने वाला है, उसका पाठ्यक्रम जारी कर दिया गया है, नोटिफिकेशन दो से तीन दिन में आ जाएगा। यूपी पुलिस की नई वैकेंसी आने वाली है। अब इनको बच्चे भी तो चाहिए, एडमिशन कौन कराएगा इनके पास? अगर ये कट ऑफ इतनी ज्यादा नहीं बताएंगे तो जिनके नंबर 120 यानी जो सिलेक्ट भी होने की संभावना है, जिनको हो सकता है फिजिकल भी देने को मिल जाए, वो लोग कैसे अभी से सिलेक्शन लेंगे? उनको तो अपनी सीटें फुल करनी है कि कितने ज्यादा बच्चे उनके पास एडमिशन ले ले, क्योंकि वो नए बैच डेली का डेली शुरू कर रहे हैं। देखे होंगे आपने काफी सारे बैच शुरू भी कर रहे हैं। अब वो नए बैच शुरू करेंगे तो बच्चे कहाँ से आएंगे, क्योंकि बच्चे तो अभी यही फिजिकल की तैयारी में फंसे हैं। कोई यहाँ पर दरोगा के लिए फ़िज़िकल की तैयारी में फंसा है, कोई एसएससी जीडी का जो पेपर चल रहा है उसके लिए तैयारी कर रहा है, तो एडमिशन कैसे होंगे? अब यहाँ से उनको एडमिशन की होप दिख रही है कि भाई कट ऑफ़ बता दो कि 140 प्लस जाएगी, जिससे जो 130 नंबर या 130 प्रश्न करने वाले बच्चे हैं सब बिल्कुल हताश हो जाए कि अब मेरा सिलेक्शन नहीं हो पाएगा दरोगा में, सब जा करके वहाँ पर जो है यूपी लेखपाल और यूपी जो कांस्टेबल की वैकेंसी आने वाली है इनके लिए वो एडमिशन ले लें और उनकी सीटें फुल हो जाएँ, उनको पैसे मिल जाएँ। ये यहाँ पर पूरी पीछे की सच्चाई है, इस पर आप यकीन मानिए, इस मतलब इसको समझिए कि क्या खेल चल रहा है यूट्यूब पर। और यहाँ पर जो कट ऑफ़ है इतनी ज्यादा हाई कभी भी नहीं जा सकती है, इतनी ज्यादा कट ऑफ़ कभी भी हाई नहीं जा सकती है कि 140 प्लस कट ऑफ़ चली जाए। यहाँ पर बात करेंगे कि पीईटी के लिए कट ऑफ़ क्या रह सकती है। पीईटी के लिए कट ऑफ़ से पहले मैं अगर फाइनल कट ऑफ़ की बात करूँ तो यहाँ पर देखिए पोल के जो नतीजे हैं यहाँ पर मैं आपको समझा देता हूँ। जो पोल करा है चार हजार बच्चों ने यहाँ पर पोल में वोट किया है। अगर आपने वोट नहीं किया है तो अभी आप चैनल पर जाइए और कम्युनिटी बॉक्स में जाइए, वहाँ पर पोल आपको मिल जाएगा। पोल में हिस्सा लीजिए और बताइए कि आपके कितने नंबर बन रहे हैं। ठीक है, चार हजार बच्चों के समथिंग यहाँ पर वोट पड़े हैं, उनके आधार पर यह डाटा है। दस परसेंट ने 120 प्लस स्कोर बताया है। काफी सारे लोग इसमें झूठ भी बोलते हैं, तो 120 प्लस वाले हो सकता है कुछ लोग झूठ भी बता रहे हो कि 120 प्लस आए हैं, कुछ लोगों ने पेपर ही नहीं दिया होगा, उनके भी 120 प्लस आ गए होंगे, है ना। लेकिन फिर भी मैं मानता हूं कि ये सारे लोग सही बोल रहे हैं। दस परसेंट लोगों के 120 प्लस आए हैं, 18 परसेंट लोगों के 110 से 120 के बीच में आए हैं, बयालीस परसेंट के पंचानवे से 110 के बीच में, यानी सबसे ज्यादा जो नंबर आए हैं बयालीस परसेंट विद्यार्थी कौन से हैं, पंचानवे से 110 नंबर <coughs> नंबर के बीच वाले हैं। इक्कीस परसेंट के 80 से पंचानवे के बीच में आए हैं और इनकी तो बात ही नहीं करनी है क्योंकि ये क्या हो जाएंगे, फेल हो जाएंगे, 80 से कम है। अब ये सेक्शनल में भी फेल होंगे किसी न किसी सब्जेक्ट में, या फिर सेक्शनल में हो सकता है फेल ना हो, तो ओवरऑल यहाँ पर 80 से कम होंगे। चांसेस बहुत कम है कि, लेकिन हो सकता है कि बहुत ज्यादा पेपर टफ रहा हो थर्ड फेज में, जैसे काफी सारे पेपर टफ टफ आए थे, तो हो सकता है यहाँ पर नॉर्मलाइजेशन में इनको फायदा मिल जाए। और अगर ये फीमेल कैटेगरी होगी और किसी जो है आरक्षित कैटेगरी की होगी, यानी रिजर्वेशन वाली कैटेगरी होगी, तो हो सकता है यहाँ पर भी सिलेक्शन होने की संभावना है पीईटी देने को मिल जाए। फाइनल कट ऑफ की अगर बात करें तो मैं जिस हिसाब से सोच रहा हूं, जिस हिसाब से मुझे लग रहा है, इसमें आप अपनी भी राय बता सकते हैं बिल्कुल, लेकिन मैंने जितना एनालिसिस किया है, मैंने इसके पहले भी काफी सारी कट ऑफ बताई हुई है, आप चाहें तो उन्हें भी देख सकते हैं। और वही बात मैं यहाँ पर अभी भी अपनी बात पर जो है सहमत हूं और वही बात मैं यहाँ पर भी बोलूंगा कि अगर आप अनरिजर्व कैटेगरी मेल कैंडिडेट हैं जैसे कि किसी अदर state का कोई मेल कैंडिडेट हो वो भी अनरिजर्व कैटेगरी में आएगा, या फिर यूपी का कोई जो है अनरिजर्व कैटेगरी का कैंडिडेट है तो वो जो है लगभग लगभग 120 या 120 plus cut off final cut off जा सकती है। फाइनल कट ऑफ कितनी जाएगी? 120 प्लस कट ऑफ जा सकती है किसकी? मेल कैंडिडेट की अनरिजर्व की। तो यहाँ पर मैंने जो ये वोट के आधार पर डाटा लिया है, इसको डाटा के हिसाब से तो आप देख ही सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पर इसी कट ऑफ में आपको ये बता दूंगा और बता रहा हूं कि ये जो अनरिजर्व कैटेगरी है, यूआर कैटेगरी और मेल की, यहाँ पर 120 प्लस कट ऑफ जा सकती है फाइनल में। पीईटी में इससे 10 नंबर तक कम हो सकती है, यानी 110 प्लस वालों को पीईटी में अनरिजर्व कैटेगरी में चांस मिलेगा। ये आप देख लीजिएगा। और अगर अगर आप तैयारी अभी से नहीं कर रहे हैं तो आपको पछताना पड़ सकता है भाई। अगर आप रेस नहीं लगाएंगे तो आप रेस नहीं निकाल सकते हैं। पाँच किलोमीटर आपको दौड़ना है, इसके लिए आपको अभी से तैयारी शुरू करनी होगी, क्योंकि जैसे ही रिजल्ट आएगा और देखना एक महीने के अंदर अंदर रिजल्ट आ जाएगा और पीईटी के लिए नोटिस आ जाएगा, पीईटी कब होगी उसकी डेट भी आ जाएगी। यहाँ पर अगर 110 से 120 के बीच में बात करें तो 110, मैं ये कहूंगा कि अगर आपके 110 प्लस हैं और आप किसी जैसे ओबीसी कैंडिडेट है या फिर ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट है, अगर आपके 110 नंबर तक सही, 110 प्रश्न सही हो रहे हैं तो आपका 100% फाइनल कट ऑफ में सिलेक्शन हो जाएगा। अगर पीईटी के लिए बात करें तो आप 10 नंबर और कम कर लीजिए, 100 नंबर में आपको पूरा पूरा चांस मिल जाएगा, चाहे आप ईडब्ल्यूएस में हो चाहे आप ओबीसी में हो। ओबीसी ईडब्ल्यूएस 100 नंबर के आसपास आपको चांस मिल जाएगा ओबीसी और ईडब्ल्यूएस। अगर यहीं पर बात करें अनरिजर्व कैटेगरी की फीमेल कैंडिडेट की, तो उनकी भी लगभग 110 से, क्योंकि मैंने क्या बताया कि फाइट बहुत ज़्यादा रहेगी अनरिजर्व कैटेगरी में, तो चाहे मेल कैंडिडेट हो चाहे फीमेल हो, फीमेल कैंडिडेट की भी 110 के समथिंग 120 के समथिंग फाइनल कट ऑफ जा सकती है अनरिजर्व कैटेगरी में, ठीक है। अगर हम लोग कैटेगरी की बात करें जो आरक्षित सीटें जैसे एस सी एस टी की हो गई, तो एस सी एस टी में काफी कम कट ऑफ जाएगी और मेल कैंडिडेट में वो कट ऑफ जो है 80 से 80 से पंचानवे के बीच रह सकती है। देखिए 80 से पंचानवे मैं इसलिए बोल रहा हूं कि जो लोग पास हो रहे हैं वो भी जा सकते हैं, सॉरी फीमेल कैंडिडेट में 80 से पंचानवे के बीच में अगर आपके सही हैं, 80 से पंचानवे भी नहीं, आप ये समझ सकते हैं कि 80 से 90 प्रश्न के बीच में अगर आपके सही हैं, आप फीमेल कैंडिडेट हैं, तो आपका चयन फाइनल कट ऑफ में बिल्कुल श्योर है। पीईटी के लिए भी आप बुलाए जाएंगे। अगर मेल कैंडिडेट की बात करें एससी एसटी की, तो पंचानवे से 110 फाइनल कट ऑफ, पंचानवे से 110, और पीईटी के लिए आप इसमें 10-10 नंबर कम कर सकते हैं, यानी 85 नंबर में आपका पीईटी के लिए बुलावा आ सकता है। तो अब आप समझ गए होंगे कि आपकी कट ऑफ क्या जा सकती है। मतलब मैंने क्या बताया कि S C S T जन, S C S T candidate जो मेल कैंडिडेट हैं उनकी पंचानवे से 110 में फाइनल सिलेक्शन हो जाएगा अगर वो लोग रेस निकाल लेते हैं तो, ठीक है। रेस आपको निकालनी पड़ेगी, उसके लिए आपको तैयारी करनी पड़ेगी। तो पंचानवे से 110 के बीच में आपकी कट ऑफ जाने वाली है। अब वहीं पर पीईटी के लिए आपको इससे भी कम नंबर में बुलाया जाएगा और हो सकता है कि इससे कम ही जाए। जो मैं पंचानवे एक सौ दस बता रहा हूं, एस सी एस टी भी इससे कम ही जाए, क्योंकि पंचानवे से 110 वाले जो एस सी एस टी में लाएंगे, हो सकता है रेस काफी लोग ना निकाल पाए, तो वहां पर आपकी कट ऑफ जो है वो कम हो जाती है इस तरह से, है ना। तो यहाँ पर आपकी कट ऑफ बहुत कम जाने वाली है। आप बिल्कुल भी पैनिक मत होइए, बिल्कुल भी घबराइए नहीं। इसकी सच्चाई को समझिए। जो बड़े-बड़े चैनल आपको बड़ी-बड़ी बातें कर रहे हैं कि 140 प्लस जाएगी, 130 प्लस जाएगी, ये क्यों कर रहे हैं, इसके पीछे की सच्चाई को समझिए। उन्हें क्या करना है, उन्हें बिजनेस करना है, उन्हें अपनी इनकम बनानी है, उन्हें पैसे ज्यादा बढ़ाने हैं कि जितने ज्यादा सिलेक्शन, जितने ज्यादा उनके पास एडमिशन हो रहे हैं उतने ज्यादा उनको पैसे मिल रहे हैं। उन्हें ज्यादा से ज्यादा एडमिशन कब मिलेंगे, जब यहाँ पर बच्चे हताश होंगे, उन्हें पता चलेगा कि मेरा सिलेक्शन इस बार भी नहीं होगा, तब वो जाकर के उनका कोर्स परचेज करेंगे और उनके पैसे भरेंगे। ये पूरी की पूरी यहाँ पर सच्चाई है। तो आई होप आपको समझ में आया होगा कि आपको अभी से और आज से ही रेस की तैयारी शुरू कर देनी चाहिए, क्योंकि अब समय बहुत कम बचा है। अगर इस समय का आप यूज नहीं करते हैं तो आपको पछताना पड़ेगा। मैं ये बार-बार इसलिए कह रहा हूं क्योंकि मैं चाहता हूं कि अगर आपका यहां से क्वालिफाई, एक चीज और है कि मान लीजिए मैं ये जो कट ऑफ बता रहा हूं, एक सेकंड के लिए मान लेते हैं कि मैं जो कट ऑफ बता रहा हूं, कट ऑफ इससे हाई जाएगी, इससे ज्यादा कट ऑफ जाएगी। मैं आपकी बात मान लेता हूं क्योंकि आपने बहुत सारे चैनल बड़े-बड़े देख करके ये मन में अपनी धारणा बना ली है कि कट ऑफ ज्यादा ही जानी है। अगर आप कहते हैं तो मैं मान लेता हूं एक सेकंड के लिए कि कट ऑफ बहुत ज्यादा चली जाएगी। तो मैं ऐसा नहीं कह रहा हूं कि आप किसी का कोर्स मत लीजिए या फिर आप तैयारी मत करिए, आप तैयारी करिए, आप अच्छे से पढ़ाई भी करिए, लेकिन मैं केवल इसलिए कह रहा हूं कि आप फिर ये मत सोचिए कि मुझे फिजिकल की जरूरत नहीं, फिजिकल की तैयारी नहीं करनी है। मैं इसलिए केवल बोल रहा हूं कि आपको फिजिकल की तैयारी भी साथ-साथ करनी चाहिए, जिससे आपको फायदा मिल सके। अगर आप यहाँ पर क्वालिफाई होते हैं तो आप फिजिकल में पास हो जाएं, ऐसा ना हो कि आप फिजिकल से वापस हो, क्योंकि इसमें आपको बहुत ज्यादा दुख होगा अगर आप यहाँ पर पास हो जाते हैं और फिजिकल में आप नहीं पास कर पाते हैं तो आपको बहुत ज़्यादा दुख होगा और आप इससे बहुत ज़्यादा निराश हो सकते हैं। इसलिए मैं बोल रहा हूँ कि आपको फिजिकल की भी तैयारी लगातार करनी चाहिए और बाकी चीज़ों के लिए आप समय निकालिए, बाकी चीज़ों के लिए आप पढ़ाई करिए, लेखपाल के लिए आप पढ़ाई करिए। यूपी लेखपाल का बैच मेरे पास मैथमेटिक्स में पढ़ा रहा हूँ, उसमें भी आप ज्वाइन कर सकते हैं क्योंकि फ्री ऑफ कॉस्ट है और मैथमेटिक्स आप अच्छे से पढ़ सकते हैं यूपी लेखपाल की। और पुलिस का जो बैच है वो भी आप ज्वाइन कर सकते हैं, जहां पर भी आपको मिले अच्छा और जहां पर आपको अच्छा लगता है आप वहां से पढ़िए, लेकिन साथ साथ फिजिकल की भी तैयारी करते रहिए, ठीक है। और मैं आपको मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, नमस्कार। लेकिन जो है अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए, अगर पुराने हैं तो बेल आइकन को प्रेस करिए जिससे लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। और अगर आपको इस वीडियो से रिलेटेड कोई डाउट है या फिर आप कुछ और चीजें मुझसे पूछना चाहते हैं तो कमेंट करके पूछ सकते हैं, मैं कमेंट में आपको रिप्लाई करूंगा। अगर नहीं कर पाता हूं तो मैं वीडियो के माध्यम से आपको रिप्लाई जरूर करूंगा, ठीक है। तो बाय बाय, जय हिंद।